हेलो एवरीवन, आप सभी का इम्पैक्ट Education Hub के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, अपन fundamentals of agronomy पढ़ रहे थे, तो लास्ट क्लास में अपन ने हर्बिसाइड के क्लासिफिकेशन के बारे में देख लिया था। हर्बिसाइड है उसका क्लासिफिकेशन कौन-कौन सा होता है। आज का जो अपना लेक्चर रहने वाला है उसमें अपन डिस्कस करेंगे crop rotation के बारे में। Crop rotation क्या होता है, यानी फसल चक्र जिसको हिंदी में कहा जाता है, फसल चक्र क्या होता है एवं फसल चक्र है उसके सिद्धांत है वह क्या क्या होते हैं, प्रिंसिपल्स इसके क्या क्या हैं, इन सब के बारे में इस क्लास में अपन डिस्कस करने वाले हैं। आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनमें भी ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है कि crop rotation क्या होता है, इसके एडवांटेज क्या हैं, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं। तो इन सब के बारे में इस लेक्चर में अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो एक चीज़ मैं आपको पहले बता दूं क्लास स्टार्ट करने से पहले, आपके जो ये डर रहता है ना इंग्लिश लैंग्वेज का कि इंग्लिश में पढ़ना नहीं है, तो वो डर है वो आपको ख़त्म करना पड़ेगा। अगर आपको सक्सेस होना है, अच्छे मार्क्स आपको एग्जाम में लाने हैं, आपको आगे जाना है, तो आपको इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट करना पड़ेगा। इंग्लिश के इस डर को आपको ख़त्म करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन आज की क्लास को। इसमें बात करेंगे अपन crop rotation के बारे में। Crop rotation को हिंदी में कहा जाता है फसल चक्कर, फसल चक्र एंड it's principle, और इसके सिद्धांत कौन-कौन से हैं। फसल चक्र और उसके सिद्धांतों के बारे में इस लेक्चर में अपन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे crop rotation की, फसल चक्र की, कि फसल चक्र होता क्या है, crop rotation होता क्या है। तो repeated cultivation of crops in a certain sequence on the same land is called crop rotation. इसका मतलब है कि एक ही भूमि पर, एक निश्चित भूमि पर अपन क्रमबद्ध तरीके से बार-बार फसलों को अदल बदल करके बो रहे हैं, तो उसी को अपन क्या कहते हैं, फसल चक्र कहते हैं, crop rotation कहते हैं। यानी अपने पास में जो अपना खेत है वो तो फिक्स है, लैंड अपने पास में फार्म है जो अपना खेत है वो फिक्स है। यानी ये मान लो आपके पास में खेत है, तो इसमें आपने एक बार तो जैसे वीट लगा लिया, गेहूँ आपने लगा लिया, दूसरी बार आपने मूंग लगा लिया, तीसरी बार आपने राइस लगा लिया। तो ऐसे बार बार आप सेम खेत के अंदर क्रॉप्स है वो बदल बदल के बो रहे हो, फसल को बदल बदल के बो रहे हो, उसी को अपन क्या कहते हैं, crop rotation या फसल चक्र कहते हैं। एक सीक्वेंस बना लिया आपने कि एक बार मेरे को ये फसल लगानी है, उसके बाद में ये दूसरी क्रॉप लगाऊंगा, तीसरी बार ये क्रॉप लगाऊंगा। इसमें अपन केवल खेत, जो खेत है उसमें फसल को चेंज कर रहे हैं, ना कि खेत को अपन चेंज कर रहे हैं। एक होता है अपने फील्ड का रोटेशन भी अपन कर देते हैं, खेत का रोटेशन करते हैं, जबकि इसमें अपन देखेंगे केवल crop rotation, यानी फसल को आपको बदलना है। एक निश्चित भूमि पर एक क्रमबद्ध तरीके से अपन फसलों को बदल बदल कर बोते हैं, उसी को अपन क्या कहते हैं, फसल चक्र या crop rotation कहते हैं। सारी चीजें आपको इंग्लिश से डरने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें हिंदी में क्लियर होती जा रही है। जो भी लाइन्स यहाँ पे लिखी हुई है उनके हिंदी में मतलब मैं आपको बता रहा हूँ।
जैसे एग्जाम्पल की अगर अपन बात करें तो सबसे पहले जैसे अपन ने राइस लगा लिया पहले अपने एक फील्ड के अंदर, सेम खेत है अपना, एक ही फील्ड होना चाहिए, ऐसे नहीं कि अलग अलग फील्ड में अपन अलग अलग क्रॉप लगा रहे हैं, उसे अपन crop rotation नहीं कहेंगे। अपन ने राइस लगाया, उसके बाद में नेक्स्ट टाइम अपन ने वीट लगा लिया, उसके बाद में अपन ने मूंग लगा लिया, तो ये एक फसल चक्र हो गया। फसलें अपन ने बदल बदल के बोई है तो उसी को अपन फसल चक्र कहते हैं। It is the reverse of land rotation. जो अपनी लैंड होती है, अपनी भूमि है, उसके रोटेशन से ये अलग होता है, विपरीत होता है, अपोजिट होता है। यानी जो लैंड रोटेशन होता है उसके अंदर तो अपन जो अपनी लैंड है यानी अपना जो फार्म है उसी को चेंज कर देते हैं। यानी जैसे एक बार अपन ने यहाँ पे अपने पास में फार्म है वहाँ अपन ने क्रॉप लगाई, दूसरी बार दूसरा फार्म है वहाँ पे अपन ने अलग क्रॉप लगा ली, यानी अपन खेत ही उसमें चेंज कर रहे हैं तो उसको कहते हैं अपन land rotation. Here crop is rotated yearly after year. इसमें अपन क्या करते हैं, केवल फसलों को बदलते हैं, साल बदली और उसकी बाद में अपन ने क्रॉप है वो भी चेंज कर दी। हर साल अपन अलग अलग फसलों को बोते हैं तो उसी को अपन क्या कहते हैं, crop rotation कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन। वैसे अपन ने ऑलरेडी इसकी डेफिनेशन देख ली है। डेफिनेशन ऑफ crop rotation, जो फसल चक्र है उसकी परिभाषा क्या होती है, तो it is a process of growing different crops. एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें अलग अलग फसलें अपन ग्रो करते हैं, उगाते हैं। On a piece of land, एक सीमित अपने पास में लैंड है, एक अपने को एरिया दिया हुआ है, उस एरिया के अंदर अपन फसलों को बदल बदल कर उगाते हैं। स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, एक स्पेसिफिक पीरियड टाइम के अंदर, जैसे एक साल का अपने पास में टाइम है, एक अपने पास में खेत है, तो उसमें अपन अलग अलग फसलें हैं वो बदल बदल कर बोएंगे, उसी को अपन क्या कहेंगे, crop rotation कहेंगे। With an objective to get maximum profit, जो अपना उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव है, वो है अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करना। Get maximum production, maximum profit से मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा अपने को क्या चाहिए, लाभ चाहिए, अपने को मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके फ्रॉम लीस्ट इन्वेस्टमेंट, कम इन्वेस्टमेंट में, कम लागत अपने कम आए और प्रॉफिट है वो अपना ज़्यादा रहे। इस उद्देश्य से अपन क्या करते हैं, crop rotation करते हैं। इसके अलावा अपन जो फसल चक्कर करते हैं, crop rotation, बार बार अलग अलग क्रॉप लगाएंगे तो अपना जो खेत होगा उसकी फर्टिलिटी है, उर्वरक क्षमता है वो बढ़ेगी। Impairing the soil fertility, without impairing the soil fertility, अपनी जो सॉइल है, एम्पायरिंग से मतलब है कि जो अपनी सॉइल है उसकी फर्टिलिटी में कमी नहीं आनी चाहिए, उसकी फर्टिलिटी को अपन बढ़ाते रहेंगे। अगर अपन फसल एक ही क्रॉप है वो बार बार सेम खेत में लगाएंगे तो उसका प्रोडक्शन है वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। इसके अलावा उसमें डिजीज है वो ज़्यादा आने लगेंगे, पेस्ट अटैक है वो ज़्यादा होगा। तो इसके अलावा वीड है जो खरपतवार होते हैं वो भी ज़्यादा अटैक करेंगे, ज़्यादा ग्रो करेंगे। इसलिए अपने को क्या करना है, एक ही अपने पास में खेत है उसमें बार बार अपने को साल, हर साल अपने को क्रॉप है वो रोटेट करती रहनी है, अलग अलग क्रॉप्स अपने को ग्रो करनी है, उसी को अपन फसल चक्कर कहते हैं, crop rotation कहते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है crop rotation का, एक बार अपन ने पेड़ी लगा लिया, यानी अपन ने क्या लगा लिया, चावल लगाया, अपन ने चावल लगा लिया।
दूसरी बार अपन ने वीट लगा लिया, गेहूं अपन ने ग्रो कर लिया, इसके नेक्स्ट टाइम अपन ने मूंग है वो ग्रो कर लिया, तो फिर अपन ने पेड़ी लगा लिया। तो ये एक फसल चक्र हो गया। भूमि अपनी सेम होनी चाहिए, भूमि अपने को चेंज नहीं करनी है। अगर अपन सोइल को ही चेंज कर देंगे, अपने खेत को चेंज कर देंगे तो उसको लैंड रोटेशन कहा जाता है। नेक्स्ट है principles of crop rotation, यानी जो फसल चक्र है उसके सिद्धांत कौन-कौन से होने चाहिए, कौन-कौन सी बातें हैं वो अपने को इसमें ध्यान रखनी चाहिए, कौन सी चीज़ें अपने को फॉलो करनी है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं the leguminous plants are grown alternatively with non legume plants. Leguminous से मतलब है दलहनी जो फसलें होती है वो अपने को क्या करनी है, ग्रो करनी है। दलहनी, एक बार अपन ने दलहनी फसलें लगा ली, उसके बाद में जो अदलहनी फसलें हैं, नॉन लेग्यूम क्रॉप है, वो अपन ने ग्रो कर ली। अब इसका फायदा क्या होगा, तो restore the fertility of soil, अपनी जो सॉइल है उसकी जो उर्वरक क्षमता है उसको बढ़ाएंगे अपन, उसकी फर्टिलिटी को रिस्टोर करेंगे। इसके लिए अपन क्या करेंगे, एक बार तो दलहनी फसल लगाएंगे, उसके बाद में अदलहनी फसल लगाएंगे। अगर अपन बार बार अदलहनी फसल लगाते हैं तो न्यूट्रिएंट्स लॉस है वो ज़्यादा होता है। इसके अलावा सॉइल जो अपनी है उसमें पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी। इसके अलावा आपने सुना होगा जो लेग्यूमिनस क्रॉप्स अपन लगाते हैं, दलहनी फसलें लगाते हैं, तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती है। इन्वायरमेंट से नाइट्रोजन फिक्सेशन, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती है। तो जो अपनी सॉइल होती है उसके अंदर नाइट्रोजन की क्वांटिटी को ये बढ़ा देती है। तो जैसे ही अपन नॉन लेग्यूम क्रॉप लगाएंगे तो नाइट्रोजन की उनको प्राप्ति हो जाएगी, तो ये अपने लिए प्रॉफिटेबल हो गया। तो ऐसी आपको फसलें लगानी है। crop rotation के दौरान आपको ध्यान रखना है, एक बार दलहनी फसलें लगानी है, उसके बाद में अदलहनी फसलें आपको लगानी है। नेक्स्ट है the exhaustive crops are grown alternatively with less exhaustive crops to restore the fertility of the soil. एक बार अपने को ज़्यादा टाइम वाली फसलें लगानी है। एग्जॉस्टिव का मतलब है जो अपने उनका जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट होने दे, यानी बड़े टाइम वाली, ज़्यादा टाइम तक अपन उनको लगाते हैं तो वो फसलें लगानी है। इसके अलावा अपने को लेस एग्जॉस्टिव क्रॉप्स लगानी है, छोटे टाइम जो अपन जैसे एक महीने के लिए अपन ने क्रॉप लगा ली कोई, या उसको अपन ने ग्रीन मैन्योरिंग के लिए कन्वर्ट कर दिया, अपन ने खेत में ही उसको दबा दिया, तो ऐसी फसलें भी अपने को लगानी है। एक लॉन्ग टाइम वाली लगानी है, एक शॉर्ट टाइम वाली अपने को लगानी है। नेक्स्ट है the tap root crops are grown alternatively with fibrous root crops for uniform utilization of soil nutrients. इसमें कहा गया है कि एक बार अपने को कौन सी क्रॉप लगानी है, टेप रूट क्रॉप्स, यानी गहरी जड़ वाली फसलें, गहरी जड़ वाली ऐसी फसलें अपने को ग्रो करनी है जिनकी जो जड़ होती है, रूट जो होती है वो क्या हो, गहरी हो, अधिक गहराई तक जाए। जैसे अपन बात करते हैं, अपन ने कोई क्रॉप लगाई यहाँ पे, ये अपना प्लांट है, उसकी जो जड़ है वो गहराई तक गई है, और एक अपन ने क्रॉप लगाई है उसकी जो जड़ें हैं वो बिल्कुल कम गहराई तक गई है, फाइब्रस रूट है यानी जालीनुमा स्ट्रक्चर है, कम गहराई तक गई है। तो अगर अपन देखें कि जो अपन ने न्यूट्रिएंट सॉइल के अंदर डाले हैं, जो ऊपरी न्यूट्रिएंट्स है ये क्रॉप एब्जॉर्ब कर पाएगी क्या? नहीं कर पाएगी, क्योंकि ये नीचे वाले न्यूट्रिएंट हैं वो ही एब्जॉर्ब कर पाएगी, क्योंकि इसकी जड़ें हैं वो ज़्यादा गहरी है। ये वाले न्यूट्रिएंट्स जो ऊपर रह गए वो कौन सी क्रॉप एब्जॉर्ब करेगी? जो कम गहराई वाली जड़ें वाली फसलें होगी वो इनको एब्जॉर्ब करेगी। तो इससे अपने को क्या फ़ायदा होगा, जो अपनी सॉइल है उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट है उनका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से अपनी जो क्रॉप है वो उपयोग कर सकती है उनका। तो एक बार अपने को ज़्यादा गहरी जड़ वाली फसल लगानी है, उसके बाद में अपने को कम गहरी जड़ वाली फसलें हैं वो ग्रो करनी है। नेक्स्ट है the rotation should be should provide roughage and pasture for the livestock. अगर अपन पशुपालन कर रहे हैं तो अपने को कौन सी फसलें भी लगानी पड़ेगी? चारे वाली, चारे वाली फसलें अपने को लगानी पड़ेगी। रफेज होता है चारा एंड पास्चर भी मतलब चारा का है, इससे भी मतलब है कि चारे वाली फसलें अपने को ग्रो करनी है अगर अपन पशुपालन कर रहे हैं, अपन पशु है वो साथ में रख रहे हैं on farm. Therefore fodder crops must be include in the rotation of feed to the animals. उसके दौरान अगर अपन पशुपालन भी कर रहे हैं तो अपने को चारे वाली फसलें हैं वो भी साथ में ग्रो करनी है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे अपन ने राइस लगाया, ब्लैक ग्राम लगा लिया, इसके अलावा फोडर क्रॉप में मेज लगा लिया, मक्का या बरसीम आप लगा सकते हो। नेक्स्ट है on slopy lands alternate cropping of erosion promoting and erosion resisting crops should be adopted. जो स्लोपी लैंड होती है यानी जो ढलान वाले एरिया है वहाँ पे एक बार तो अपने को लगाना है इरोजन प्रमोटिंग क्रॉप्स। ऐसा नहीं है कि बार बार अपन इरोजन प्रमोटिंग क्रॉप्स है वो लगाते रहेंगे, क्योंकि सॉइल की जो इरोजन है, मृदा का जो क्षरण है अब वो ज़्यादा हो जाएगा। एक बार अपने को ऐसी क्रॉप्स लगाई है जो मृदा क्षरण को रोकती है। जैसे एग्जाम्पल की अपन बात करें तो मेज है वो एक इरोजन प्रमोटिंग क्रॉप्स है, मेज से सॉइल इरोजन है वो ज़्यादा होता है। इसके अलावा काउपी है, ग्रीन ग्राम है, ये इरोजन रेसिस्टिंग क्रॉप्स है, इनसे मृदा क्षरण है वो रुकता है, कम होता है। तो ऐसी फसलें अपने को लगानी है। जो ढलान वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पे अपने को एक तो मृदा की जो सॉइल अपनी होती है, मृदा बोल सकते हो, सॉइल बोल सकते हो, तो सॉइल इरोजन प्रमोटिंग क्रॉप्स है वो लगानी है। दूसरी बार अपने को रेसिस्टेंट क्रॉप्स है वो लगानी है। नेक्स्ट इसके प्रिंसिपल्स ही हैं, उनकी बात कर लेते हैं अपन। ये ऑलरेडी अपने आ चुका है, ये भी अपने ऑलरेडी देख लिया स्लोपी लैंड पे। नेक्स्ट है अंडर ड्राई लैंड और limited irrigation condition drought tolerant crops. Drought tolerant crops अपने को ग्रो करनी है। ऐसी फसलें जिनको पानी की आवश्यकता कम होती है, या कह सकते हो ड्रोट का मतलब होता है सूखा।
टॉलरेंट मतलब सहनशील, और क्रॉप्स आप समझते हो फसल। सूखा सहनशील फसलें अपने को ग्रो करनी है। ऐसे क्षेत्र जहाँ पानी की कमी होती है, ड्राई लैंड एरिया अपन उनको बोलते हैं जहाँ सूखा ज़्यादा होता है, पानी की वहाँ कमी होती है। और लिमिटेड इरिगेशन कंडीशन, जहाँ सिंचाई के लिए पानी है वो बहुत ही कम होता है, वहाँ पे लिमिटेड कंडीशंस होती है, तो उस क्षेत्र में अपने को कौन सी क्रॉप लगानी है, ड्रॉट टॉलरेंट, सूखा सहनशील फसलें अपने को वहाँ पे ग्रो करनी है। जैसे बाजरा है, तो ज्वार है, बाजरा है, इनको कम वाटर की आवश्यकता होती है, कम पानी की इनको आवश्यकता होती है, तो ऐसी फसलें अपन वहाँ पे लगा सकते हैं। इसके अलावा इसका अपोजिट हो गया, जहाँ पे पानी है वो अधिक होता है, यानी आप कह सकते हो वाटर टॉलरेंट क्रॉप्स, पानी सहनशील फसलें, तो वहाँ पे अपने को ज़्यादा पानी चाहिए वाली वाली जिनको ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे राइस है, पेडी है, जूट है, ये सारी क्रॉप्स अपन को ग्रो करनी है। तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ऐसा क्षेत्र जहाँ पानी की कमी है, ड्राईलैंड एरिया है, वहाँ पे अपने को सूखा सहनशील फसलें हैं वो ग्रो करनी है। एग्जाम्पल जैसे ज्वार है, बाजरा है। जबकि जहाँ पानी ज़्यादा होता है वहाँ अपने को कौन सी क्रॉप लगानी है, वाटर टॉलरेंट, पानी सहनशील फसलें जैसे पेडी, जूट, ये क्रॉप्स अपन वहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट है the selection of crop should be according to the need demand base. ऐसे नहीं है कि अपने को उस क्रॉप की डिमांड ही नहीं है ना मार्केट में अपन सेल कर सकते हैं, वो क्रॉप्स अपन ग्रो कर रहे हैं, तो ऐसी क्रॉप्स आपको लगानी है जो आपके मार्केट में उसकी ज़्यादा डिमांड हो, आपकी फैमिली के लिए भी वो काम में आ सके। That is according to the need of peoples, लोगों की ज़रूरत के हिसाब से अपने को क्रॉप है वो ग्रो करनी है, वहाँ का जो एरिया है उसके हिसाब से। इसके अलावा फैमिली की जो नीड है उसके हिसाब से अपने को क्रॉप्स है वो ग्रो करनी है। जैसे vegetables and flowers are grown in areas closer to the cities for higher income. City के आसपास के जो क्षेत्र होते हैं, शहरी क्षेत्र होते हैं, वहाँ पे अगर आपकी लैंड है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा जिनसे इनकम आपको मिल सकती है, जैसे वेजिटेबल्स है, फ्लावर्स है, फूल है, वो आप उगा सकते हो, बस सब्जी आप उगा सकते हो, फ्लावर्स आप उगा सकते हो, तो वहाँ आपको ऐसी क्रॉप्स है वो सेलेक्ट करनी है। नेक्स्ट है it should be adaptable to the existing soil, climate and economic factors. ऐसे नहीं कि आप फसल ऐसी लगा रहे हो जो वहाँ के क्लाइमेट में सूटेबल ही नहीं है, वहाँ पे ग्रो ही नहीं कर पाती है, तो ऐसी फसल आपको सेलेक्ट नहीं करनी है। इसके अलावा इकोनॉमिक होनी चाहिए, सस्ती आपके पड़नी चाहिए। ऐसे नहीं कि आप लगा रहे हो उसकी कॉस्ट ज़्यादा आ रही है, मार्केट में सेल कर रहे हो, पैसे कम मिल रहे हैं, तो ऐसी क्रॉप्स भी आपको सेलेक्ट नहीं करनी है। तो ये सारे इसके प्रिंसिपल्स हैं, तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है एडवांटेज ऑफ crop rotation, यानी फसल चक्र है उसके लाभ क्या-क्या होते हैं, इससे क्या-क्या अपने को प्रॉफिट होने वाला है। तो एक तो आपको प्रॉफिट वैसे ही पता चल गया, अगर अपन फसलें बदल बदल कर बो रहे हैं तो पेस्ट डिजीज अपन ने पहले बात की कि डिजीज कम आएंगे, बीमारियां कम होगी, वीड इसमें कम आएंगे, प्रोडक्शन अपना ज़्यादा होगा, पूरे साल अपने को इनकम है वो मिल सकती है। तो ये सारे इसके एडवांटेज हैं। देख लेते हैं अपन one by one. There is an overall increase in the yield of crops. Yield से मतलब है उपज, उपज due to the maintenance of proper physical condition of the soil and organic matter content. अगर अपन बार बार अपन क्रॉप बदल के बो रहे हैं सेम फील्ड के अंदर तो उसकी फर्टिलिटी है, उर्वरक क्षमता है वो बढ़ जाएगी, इससे अपना प्रोडक्शन है वो अपने आप बढ़ जाएगा। तो इसका ये प्रॉफिट हो गया कि अपना जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाता है, उपज अपनी बढ़ जाती है। नेक्स्ट है rotation of crops help in saving of nitrogenous fertilizer because leguminous plants grown during the rotation of crops can fix atmospheric nitrogen in the soil. ये अपन ने ऑलरेडी बात कर ली कि अगर अपन लेग्यूम क्रॉप लगाते हैं तो एटमॉस्फेरिक जो नाइट्रोजन होती है उसका फिक्सेशन करते हैं तो अपने सॉइल है उसमें नाइट्रोजन की क्वांटिटी को ये बढ़ा देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, तो उससे अपने को नाइट्रोजन है वो ज़्यादा मिलेगा, नाइट्रोजन अपने को फील्ड के अंदर कम डालना पड़ेगा, तो ये भी इसका एक एडवांटेज हो गया। नेक्स्ट है rotation of crops help in weed control and pest control. अगर अपन एक ही क्रॉप बार बार लगाएंगे तो वो जो क्रॉप है वो very choosy about the host crop plant, वहाँ के जो पेस्ट हैं इनके अलावा जो वीड्स है वो उस क्रॉप को सेलेक्ट कर लेंगे और वहीं बार बार वो ग्रो करेंगे, उस पर ज़्यादा अटैक करेंगे। अगर अपन एक ही क्रॉप लगाते हैं तो वहाँ पे खरपतवार है वो ज़्यादा ग्रो करेंगे। वीड यानी खरपतवार और पेस्ट यानी जो कीड़े होते हैं जिनसे डिजीज अपने फैल सकते हैं, इंसेक्ट पेस्ट है, वो सारे उनका अटैक है वो फील्ड में ज़्यादा होने वाला है, बीमारियां फील्ड के अंदर ज़्यादा आने वाली है अगर एक ही क्रॉप अपन बार बार ग्रो करते हैं तो। तो अपने को ध्यान रखना है, अपने को अलग अलग क्रॉप है वो लगानी है। तो इसका ये फ़ायदा हो गया कि crop rotation से फसलों के अंदर बीमारियां हैं वो बहुत कम आती है, खरपतवार है वो नष्ट हो जाता है, खरपतवार का जो अटैक है वो बहुत ही कम रहता है। नेक्स्ट है there is regular flow of income over the year. अगर अपन एक ही क्रॉप बार बार लगा रहे हैं, हर साल अपन सेम क्रॉप है वो ग्रो कर रहे हैं, तो जैसे अपन ने रबी के अंदर मान लो गेहूं अपन ने ग्रो कर लिया, वीट अपन ने ग्रो कर लिया, इसके अलावा जैसे अपने रबी में और खरीफ की क्रॉप में अपन ने मस्टर्ड लगा लिया, मस्टर्ड अपन ने सॉरी मस्टर्ड क्या ग्राउंडनट अपन ने ग्रो कर लिया, ग्राउंडनट मूंगफली अपन ने खरीफ में लगा ली और वीट गेहूं है अपन ने रबी के अंदर लगा लिया, मस्टर्ड है वो रबी के अंदर ही अपन ग्रो करते हैं। तो ये दो क्रॉप अगर अपन बार बार लगाएंगे तो पूरे साल अपने को इनकम जनरेट है वो नहीं होने वाली है। अपन बार बार अलग अलग फसलें हैं वो बदल कर बोएंगे, यानी समर के अंदर अपन दूसरी बोलेंगे, रबी में जायद के अंदर अपन अलग क्रॉप लगा लेंगे, तो क्रॉप है वो ड्यूरेशन उनका शॉर्ट हो जाएगा। तो ऐसी क्रॉप्स अपन लगाएंगे तो अपने को पूरे साल है वो इनकम प्राप्त होगी, इस पूरे साल है वो पैसे प्राप्त होते रहेंगे। नेक्स्ट है it supplies various need of farmers and his cattle. इसके अलावा ऐसे जो crop rotation होता है उससे जो फार्मर है उसको भी उसकी जो ज़रूरतें हैं उसके हिसाब से उसकी नीड है वो पूरी होती रहती है। इसके अलावा अगर वो कैटल पालता है, पशुपालन करता है, तो उसके लिए फोडर की उपलब्धता है वो आसानी से हो जाती है। तो ये सारे इसके एडवांटेज हैं, लाभ हैं।
नेक्स्ट है डिफरेंट क्रॉप्स रोटेशन। जो अलग अलग फसलें हैं वो अपन कैसे ग्रो कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं अपन, तो कॉटन है, उसके साथ में नेक्स्ट टाइम अपन क्या लगा सकते हैं, ग्राउंड नट अपन ने ग्रो कर लिया। कॉटन ग्रो किया, उसके बाद में अपन ने ग्राउंड नट ग्रो कर लिया। पहले अपन ने राइस ग्रो किया, उसके बाद में अपन ने ग्राम या सनफ्लावर है वो ग्रो कर लिया। हाइब्रिड जवार अपन ने लगाई, उसके बाद में वीट अपन ने वीट जवार या ग्राम अपन ने ग्रो कर लिया। जवार है, सनफ्लावर लगा लिया, ग्राउंड नट अपन ने नेक्स्ट में लगा लिया। तो ये सारे एग्जाम्पल हैं। आप एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाता है कि विद एग्जाम्पल आपको लिखना है तो एग्जाम्पल, ऐसे एग्जाम्पल आप वो लिख सकते हो। ऐसे नहीं है कि सारे आप एग्जाम्पल हैं वो रबी क्रॉप्स के लिख रहे हो या सारे आप खरीफ क्रॉप के ही लिख रहे हो। आपको क्रॉप का जो सीजन है उसके हिसाब से आपको लिखना है। नेक्स्ट है टाइप और रोटेशन, यानी अगर आपको एक साल के लिए crop rotation करना है, एक साल में कौन-कौन से आप फसलें लगा सकते हो, तो एक बार आप खरीफ की क्रॉप लगा लोगे, एक बार रबी की क्रॉप लगा लोगे। जैसे मेज आपने लगाया, इसके अलावा आपने रबी के अंदर मस्टर्ड लगा लिया, खरीफ में आपने राइस लगा लिया, रबी में आपने वीट ग्रो कर लिया, तो ये एक साल का हो गया, यानी छः छः महीने का सीजन हो गया। इसके अलावा टू ईयर रोटेशन, दो साल का है, तो ये एग्जाम्पल है वो आप ध्यान रखना। थ्री ईयर रोटेशन है वो एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है। आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं कि वन ईयर रोटेशन या टू ईयर रोटेशन का एग्जाम्पल आपको साथ में लिखना है। आपसे बड़ा क्वेश्चन इसमें से पूछा जा सकता है कि crop rotation क्या होता है, इसके प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, इसके एडवांटेज क्या होता है। इसके अलावा इसके वन ईयर, टू ईयर या थ्री ईयर के एग्जाम्पल हैं वो आपको लिखने हैं। तो ये बड़ा क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, पंद्रह नंबर का भी पूछा जा सकता है। तो ये अपना crop rotation है वो कंप्लीट हो चुका है। आई होप आप लोगों को क्लास है वो अच्छी लगी होगी। इस क्लास को आपको सभी को शेयर करना है, ऐसे नहीं कि आपने देखा और बंद कर दिया, ऐसे नहीं करना है, सभी दोस्तों को आपको शेयर करना है क्लास को। तो चलिए ठीक है, आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।